नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 80। अगर आप यही वर्कशीट हिंदी में देखना चाह रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। ये वर्कशीट 6 अक्टूबर 2020 की है। यहाँ पर बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपने क्लास टीचर का नाम। आज हम ये वर्कशीट करने वाले हैं POLLUTION के ऊपर। POLLUTION यानी प्रदूषण। आइए देखते हैं इसकी डेफिनेशन क्या है और कौन-कौन से तरह के POLLUTION होते हैं। वो कह रहा है कि pollution is the introduction of harmful materials into the environment, यानी कि जब हमारे एनवायरनमेंट में कोई हार्मफुल यानी नुकसानदायक मटेरियल यानी चीज़ आ जाती है, इंट्रोड्यूस हो जाती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? POLLUTION बोलते हैं। It makes land, water, air dirty and makes them unsafe और अनसूटेबल टू यूज़। यानी POLLUTION क्या करता है? वो लैंड यानी ज़मीन, वाटर यानी पानी और एयर यानी हवा को डर्टी बना देता है, गंदा कर देता है और उसको इस्तेमाल करने के लिए अनसेफ यानी नुकसानदायक बना देता है और उसको हम इस्तेमाल या यूज़ नहीं कर सकते हैं। फिर वो कह रहा है कि pollution affects our health and environment adversely, यानी POLLUTION जो है वो अफेक्ट करता है किसको? हमारी हेल्थ को और हमारे एनवायरनमेंट को। एडवर्सली का मतलब होता है बुरे तरीके से, ठीक है। तो POLLUTION जो है वो हमारी हेल्थ भी ख़राब करता है और वो हमारा एनवायरनमेंट भी ख़राब करता है। Many human activities pollute our environment, यानी वो कह रहा है कि बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ यानी ह्यूमन जो एक्टिविटी करते हैं, हम लोग जो एक्टिविटी करते हैं, जो काम करते हैं, उनसे क्या होता है, वो एक्टिविटी पोल्यूट करती है यानी POLLUTION फैलाती है हमारे एनवायरनमेंट में। यानी बहुत सारी चीज़ों के लिए हम जिम्मेदार हैं, जो कि हमारे एनवायरनमेंट में POLLUTION आ रहा है वो हमारी ही एक्टिविटीज़ की वजह से आया है। फॉर एग्जांपल air pollution, ठीक है, वो एग्जांपल ले रहा है air pollution का यानी हवा के प्रदूषण का। Air pollution is caused by the smoke coming out from the vehicles and factories. वो क्या कह रहा है कि air pollution किससे होता है? जो स्मोक निकलता है, धुआं निकलता है आउट ऑफ व्हीकल्स, यानी जो हम गाड़ी चलाते हैं, ट्रक चलाते हैं, तो उनसे जो धुआं निकलता है और फैक्ट्रीज में जो काम चलता है उनसे जो धुआं निकलता है, उससे क्या होता है? उससे air pollution होता है। तो ये सारी क्या है? ये ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं जो हम लोग करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, एनवायरनमेंट में POLLUTION फैलता है। फिर वो बता रहा है हमें many types of pollutions are, यानी POLLUTION के यहाँ पर टाइप्स बताए हैं, अलग-अलग तरह के POLLUTION बताए हैं। एक उसने बताया है air pollution यानी हवा में जब प्रदूषण आता है। फिर एक उसने बताया है land pollution यानी भूमि, ज़मीन में जो प्रदूषण आता है वो कैसे फैलता है। हम क्या करते हैं कि जो भी हमारे घराने से कूड़ा निकलता है वो सारा ट्रक में जाता है और उसको अक्सर तो ज़मीन के नीचे दबा दिया जाता है। ठीक है, उससे क्या होता है, उससे बहुत सारे POLLUTION होते हैं। उनमें से एक क्या है, land pollution, जब हमारी ज़मीन यानी भूमि ख़राब हो जाती है। फिर एक वो बता रहे हैं noise pollution. Noise का मतलब होता है शोर। तो जब आपके चारों तरफ आसपास शोर ही शोर है तो आपके सिर में दर्द होने लग जाता है, ठीक है, तबीयत ख़राब होने लगती है। और एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में कौन आता है, जो दूसरे जीव जंतु हैं उनको भी इस शोर से बड़ी दिक्कत होती है। जैसे मान लीजिए आप एक ट्रैफिक में बैठे हुए हैं, ठीक है, और हॉर्न पे हॉर्न बजाए जा रहे हैं सभी लोग, तो आपके सिर में दर्द होने लग जाता है। तो वो क्या है, वो noise pollution है। फिर एक और टाइप बताया इसने POLLUTION का, क्या वो क्या है, water pollution. यानी जब हम अपने POLLUTION यानी जब हम अपना गार्बेज यानी कूड़ा जो है जब उसको पानी के अंदर डालने लग जाते हैं, ठीक है, कैसे कैसे, एक तो जो घर का कूड़ा निकलता है उसको हम समुंदर में फेंक देते हैं, ठीक है, उसके अलावा जो फैक्ट्रियों से केमिकल आता है वो कहाँ, वो सारा नालों में और नदियों में बहा देते हैं, तो वो भी हमारा water pollution का हिस्सा है। ठीक है, तो अलग-अलग तरीके से हम ह्यूमन एक्टिविटीज़ के द्वारा बहुत सारे POLLUTION का कारण है। आइए नीचे कुछ प्रश्न दिए हैं, इनको हम कर लेते हैं। सबसे पहले वो कह रहा है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, यानी इन सवालों को जवाब दीजिए। पहला है identify and label the type of pollution shown in the following pictures, यानी वो कह रहा है पहचानो और बताओ कि ये जो फोटो लगी हुई है इसमें कौन से POLLUTION के बारे में बात की जा रही है। आइए हम पहली फोटो पे ध्यान देते हैं। ये देखिए इसमें क्या दिखा रहा है, इसमें गाड़ियों के द्वारा और फैक्ट्रीज के द्वारा जो हवा में धुआँ निकल रहा है वो किसका कारण है, वो है air pollution, यानी हवा में प्रदूषण फैला रहे हैं। दूसरी फोटो देखिए, ये देखिए एक ट्रेन चल रही है, प्लेन चल रहा है, ठीक है, ये अलग-अलग स्पीकर बज रहे हैं, गाड़ियों के हॉर्न बज रहे हैं, तो इससे देखो इसके सिर में दर्द होने लग गया और ये अपने कान बंद करने की कोशिश कर रहा है। तो ये कौन सा POLLUTION है, ये है noise pollution. चलिए अगले चित्र पर चलते हैं। ये देखिए इसमें क्या हो रहा है, इसमें हम समंदर में अलग-अलग चीज़ें फेंक रहे हैं, हमारा सारा कूड़ा, बोतल हो गए, डिब्बे हो गए, कैन हो गए, ये फैक्ट्री का केमिकल हो गए, ये सारा हम समंदर में फेंक रहे हैं। तो इससे क्या होता है, इससे होता है water pollution. चलिए अगला चित्र देखते हैं। ये देखिए इसमें क्या कर रहा है, ये कूड़े की गाड़ी है, ठीक है, कूड़ा भर के लाए हैं और उसको कहाँ डाल दिया, उसको ज़मीन के अंदर डाल दिया। अब इसको यहाँ पर दफना देंगे, ठीक है। तो ये क्या है, ये है land pollution, यानी भूमि प्रदूषण जिसको हम बोलते हैं। चलिए अब हमने अलग-अलग टाइप के POLLUTION पहचान लिए हैं, अगले सवाल पर चलते हैं। फिर वो कह रहा है नंबर दो पर, discuss the causes of air pollution in Delhi with your family members and find some ways to reduce it.
यानी वो कह रहा है कि दिल्ली में जो air pollution यानी हवा में प्रदूषण है उसके बारे में अपने घर में चर्चा कीजिए और कुछ तरीके निकालिए जिससे कि आप इसको कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम दो चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है कॉजेज़, ठीक है, यानी कारण क्या है दिल्ली में air pollution के। उसके बाद हम कुछ तरीकों के बारे में बात करेंगे, वेज टू रिड्यूस it. चलिए पहले हम कॉजेज़ देख लेते हैं, यानी कारण क्या क्या है। ये देखिए, causes of air pollution in Delhi, यानी दिल्ली में air pollution के मेन कारण कौन-कौन से हैं। सबसे पहले आता है lack of active monitoring and reaction by authorities, यानी जो भी अथॉरिटीज़ हैं, जो भी गवर्नमेंट है दिल्ली की और अपने एमसीडी की, उनके काम करने में जो कमी है उसकी वजह से air pollution होता है। कमी कैसी है? एक तो मॉनिटर नहीं कर रहे। मॉनिटर का मतलब क्या होता है कि आप बार-बार यानी समय-समय पर चीज़ों को चेक करते रहो कि pollution कितना है, कैसे बढ़ रहा है, उसके क्या कारण हैं। तो जो अथॉरिटीज़ हैं उनको ये चीज़ें समय-समय पर देखनी चाहिए और रिएक्शन देना चाहिए, यानी उचित उनको स्टेप्स लेने चाहिए, सही स्टेप्स उनको लेने चाहिए ताकि वो चीज़ों को कम कर सकें, ठीक है। दूसरा रीज़न है ओवर पॉपुलेशन, यानी दिल्ली की जो आबादी है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो जितने ज़्यादा लोग होंगे उतने ज़्यादा कूड़ा होगा, उतना ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा चीज़ों को मैनेज करना, ठीक है, ऑर्डर में लाना उतना ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, लोगों को समझाना, ठीक है। तो इसकी वजह से भी क्या है, air pollution हो रहा है। और क्या है, burning garbage and illegal industrial activities in Delhi, यानी एक तो जो कूड़ा होता है उसको लोग क्या करते हैं, उसको जला देते हैं, उससे बहुत जहरीली गैस निकलती है, ठीक है। और क्या है, इलीगल इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़, यानी जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ हो रही हैं दिल्ली में वो भी उसमें बहुत सारी इलीगल तरीके से चलाई जा रही हैं, यानी वो इन चीज़ों का ध्यान नहीं दे रहे हैं कि वो हवा में कितना pollution फैला रहे हैं, ठीक है, वो इलीगल तरीके से काम कर रहे हैं दिल्ली में और किसका कारण बन रहे हैं, air pollution का कारण बन रहे हैं। और क्या है, और है मोटर व्हीकल एमिशन, यानी जो हमारे आसपास गाड़ियाँ चल रही हैं, ट्रक चल रहे हैं, टेंपो चल रहे हैं, उनसे जो धुआँ निकलता है वो भी एक बड़ा रीज़न है, बड़ा कारण है दिल्ली के air pollution का। और क्या है, डस्ट फ्रॉम कंस्ट्रक्शन साइट्स, यानी कंस्ट्रक्शन साइट कौन सी होती है, जहाँ पे कुछ ना कुछ बन रहा होता है, कोई नई इमारत बिल्डिंग बन रही होगी, ठीक है, या कोई स्टेडियम बन रहा होगा या रोड बन रही होगी, तो इनमें भी जो मटेरियल इस्तेमाल होते हैं, जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, उनको भी अगर सही तरीके से ना देखा जाए तो क्या होता है, उसकी डस्ट भी हमारे एनवायरनमेंट पे जाती है और वो pollution फैलाती है। तो ये कुछ कारण हैं, इनके अलावा और भी कारण हो सकते हैं, आप वो भी लिख सकते हैं और ये भी आंसर भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमने कॉजेज़ यानी कारण की तो बात कर ली है, अब हम देखते हैं कुछ तरीके जिससे हम इनको कम कर सकते हैं। Ways to reduce air pollution, यानी air pollution को कैसे हम कम कर सकते हैं। सबसे पहला हो जाएगा कि setup of pollution check points and anti smoke towers wherever possible, यानी एक तो हमें pollution चेक पॉइंट्स यानी चौकियाँ बनानी चाहिए, ठीक है, जहाँ पर pollution की चेक हो लगातार, ठीक है, कि अब कितना pollution है या कल कितना था, अब कितना है, कल कितना होगा, अगर बढ़ रहा है तो हमें क्या करना चाहिए, घट रहा है तो हमें क्या करना चाहिए। तो इससे हमें ज़रूरी डेटा मिल जाएगा pollution चेक पॉइंट से। और क्या है, एंटी स्मोक टावर, ये देखो आप इस चित्र में देख सकते हैं, ये क्या करते हैं, ये गंदी हवा को खींचते हैं और उसको साफ करके दोबारा वातावरण में छोड़ देते हैं। तो इन टावर्स को हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं एंटी स्मोक टावर्स, ठीक है। तो ये हमें लगाने चाहिए जहाँ भी हो सके। फिर दूसरे नंबर पर आता है faster adoption of electric vehicles and more use of public transport, यानी आप डीजल पेट्रोल की जगह इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इस्तेमाल ज़्यादा करें, जितना हो सके उतना करें। अब जितनी जल्दी हो सके हमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को अडॉप्ट कर लेना चाहिए, यानी अपना लेना चाहिए। अभी तक हम क्या कर रहे हैं, 99% लोग क्या चला रहे हैं, डीजल पेट्रोल की गाड़ियाँ चला रहे हैं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उनकी बजाय इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यानी बिजली से चलने वाली गाड़ी का इस्तेमाल करें, जो कि कोई air pollution नहीं फैलाती हैं। और क्या कर सकते हैं, more use of public transport, और आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करें, ठीक है। उससे भी क्या होगा, उससे हमारा air pollution कम होगा, क्योंकि हमारे पर्सनल व्हीकल हम यूज़ नहीं करेंगे। फिर आता है नंबर तीन, ये कह रहा है कि citizen should avoid burning of garbage and other items like crackers etcetera wherever possible. यानी जो सिटीजन्स हैं, यानी हम यहाँ पर जो रह रहे हैं दिल्ली में, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम या तो कोई भी कूड़ा ना जलाएं, ठीक है, क्योंकि कूड़ा जलाने से बहुत ज़्यादा pollution होता है। और जब भी हो सके, ठीक है, तब हमें क्रैकर्स जैसी चीज़ यानी कोई भी ऐसा आइटम जो air pollution फैलाता है उसको हमें नहीं जलाना चाहिए जब भी हो सके, ठीक है, वेन एवर पॉसिबल। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप हमेशा के लिए ही बंद कर दो, लेकिन जब भी हो सके हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम ये ना करें। फिर आता है नंबर चार पर plant as much trees as possible. तो प्लांट जो होते हैं वो नेचुरली यानी अपने आप ही हवा की सफाई करते हैं, तो जितना ज़्यादा हो सके हमें उतने ज़्यादा पेड़ पौधे लगाने चाहिए।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।